हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टार्ट स्टडी में। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की टेस्ट सीरीज को। क्वेश्चन नंबर 75, जीवन की मूलभूत इकाई यूनिट क्या है? ऑप्शन ए है कोशिका, ऑप्शन बी है अंग, ऑप्शन सी है ऊतक, ऑप्शन डी है नाभिक। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कोशिका। कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई होती है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है तथा कोशिका दो प्रकार की होती हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। क्वेश्चन नंबर 76, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रयुक्त यानी पोरस है? ऑप्शन ए है रेतीली मिट्टी, सैंडी सॉइल, ऑप्शन बी है गाद भरी मिट्टी, सिल्टी सॉइल, ऑप्शन सी है चिकनी मिट्टी, क्ले सॉइल, ऑप्शन डी है खारी मिट्टी, सेलाइन सॉइल। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी चिकनी मिट्टी। चिकनी मिट्टी में न्यूनतम छिद्रयुक्त पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 77, 2015 में मिस यूनिवर्स का खिताब किसने जीता? ऑप्शन ए है मोनिका रादुलोविक, ऑप्शन बी है पिया बुत्जरवैक, ऑप्शन सी है असी आदना गुतिएर्रेज, ऑप्शन डी है ओलिविया जॉर्डन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पिया बुर्तजवैक। लेकिन दोस्तों 2021 का जो मिस यूनिवर्स का खिताब है वो हरनाज कौर संधू ने जीता है, जो कि चंडीगढ़ के रहने वाली हैं। क्वेश्चन नंबर 78, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? ऑप्शन ए है देववर्मन, ऑप्शन बी है विष्णुगुप्त, ऑप्शन सी है रामगुप्त, ऑप्शन डी है ब्रजेश्वर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी विष्णुगुप्त। चाणक्य का अन्य नाम विष्णुगुप्त था। चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। चाणक्य द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है जिसका नाम है अर्थशास्त्र। आइए क्वेश्चन नंबर 79 देखते हैं। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए है राजा राममोहन राय, ऑप्शन बी है दयानंद सरस्वती, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी, ऑप्शन डी है लोकमान्य तिलक। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए राजा राममोहन राय। और दयानंद सरस्वती का जो समाज है उसका नाम है आर्य समाज, और महात्मा गांधी जी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 80, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है? ऑप्शन ए है घग्गर, ऑप्शन बी है कृष्ण, ऑप्शन सी है दामोदर, ऑप्शन डी है सोन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कृष्णा नदी महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है, जो कि पश्चिमी घाट में पड़ता है।
Question number eighty one, Subhash Chandra Bose के पिता कौन थे? ऑप्शन ए है सत्येंद्र नाथ बोस, ऑप्शन बी है जानकीनाथ बोस, ऑप्शन सी है जगदीश चंद्र बोस, ऑप्शन डी है एस एन बोस। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी जानकीनाथ बोस। सुभाष चंद्र बोस के पिता का नाम जानकीनाथ बोस था। सुभाष चंद्र बोस का जन्म उड़ीसा कटक में हुआ था। सुभाष चंद्र जी की याद में एक दिवस मनाया जाता है जिसे पराक्रम दिवस कहते हैं, तेईस जनवरी को मनाया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर 82 देखते हैं। निम्नलिखित में से मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया है? ऑप्शन ए है गुरुचरण सिंह, ऑप्शन बी है बलवान सिंह, ऑप्शन सी है राजेंद्र सिंह, ऑप्शन डी है संजीव कुमार सिंह। ए गुरुचरण सिंह को मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया है। द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना उन्नीस से हुई है और यह खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 83, निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्कृष्ट यानी नोबेल धातु है? ऑप्शन ए है लोहा लोहा आयरन, ऑप्शन बी है चांदी सिल्वर, ऑप्शन सी है कांस्य ब्रॉन्ज, ऑप्शन डी है एल्यूमिनियम। तो इसका सही आंसर है चांदी। चांदी एक उत्कृष्ट धातु है। उत्कृष्ट धातुएं और भी हैं जैसे सोना है, चांदी है, प्लेटिनम है इत्यादि। आइए क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता है? ऑप्शन ए है song of the sea, option B है बिग हीरो, ऑप्शन सी है the tale of princess Kaguya, option D है द बॉक्स ट्रॉल्स। तो इसका सही आंसर है option B big hero. Big hero इसका सही आंसर है। लेकिन दो दो हज़ार इक्कीस का ऑस्कर अवार्ड नोमैडलैंड नामक मूवी को दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 85 को देखेंगे। प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? ऑप्शन ए है यूएसए, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी है ग्रेट ब्रिटेन, ऑप्शन डी है फ्रांस। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यूएसए का था टाइटैनिक जहाज। Question number 86, Mariana trench किस महासागर में स्थित है? ऑप्शन ए है अटलांटिक महासागर, ऑप्शन बी है प्रशांत महासागर, ऑप्शन सी है हिंद महासागर, ऑप्शन डी है दक्षिणी महासागर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रशांत महासागर में मारियाना ट्रेंच है। क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी पाई जाती है? ऑप्शन ए है टिबिया, ऑप्शन बी है ट्रेपेजियम, ऑप्शन सी है स्ट्रेपीज, ऑप्शन डी है जांघ की हड्डी फीमर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी स्टेपीज। स्टेपीज शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है जो कि कान में पाई जाती है और सबसे बड़ी हड्डी पाई जाती है जांघ में जिसे हम फीमर कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 88, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? ऑप्शन ए है हमिंग बर्ड, ऑप्शन बी है कीवी, ऑप्शन सी है अल्बाट्रॉस, ऑप्शन डी है बाज। तो इसका सही आंसर है option A humming bird. Humming bird पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी है और यह दुनिया का सबसे छोटा पक्षी भी है। क्वेश्चन नंबर 89 देखेंगे, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? ऑप्शन ए है लाल, ऑप्शन बी है नीला, ऑप्शन सी है गुलाबी, ऑप्शन डी है काला। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नीला। ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होता है क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन नाइन्टी है, ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? ऑप्शन ए है कैनबरा, ऑप्शन बी है सिडनी, ऑप्शन सी है मेलबोर्न, ऑप्शन डी है पर्थ। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। ऑस्ट्रेलिया का सबसे घनी आबादी वाला शहर सिडनी है, जबकि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए है कानपुर, ऑप्शन बी है बंगलुरु, ऑप्शन सी है मुंबई, ऑप्शन डी है चेन्नई। तो इसका सही आंसर है option B Bengaluru. Question number 92, निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेल में से हटा दिया गया है? ऑप्शन ए है वॉलीबॉल, ऑप्शन बी है कर्लिंग, ऑप्शन सी है बेसबॉल, ऑप्शन डी है बास्केटबॉल। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ई बेसबॉल, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 93, कंप्यूटर के संदर्भ में लेन का क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए है largest area network, option B है local area network, option C है legal area network, option D है लॉन्गेस्ट एरिया नेटवर्क। तो इसका सही आंसर है option B local area network, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 94, वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की थी? ऑप्शन ए है लुई पाश्चर, ऑप्शन बी है रॉबर्ट बॉयल, ऑप्शन सी है बर्जिलियस, ऑप्शन डी है जॉन डाल्टन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बर्जिलियस। बर्जिलियस के द्वारा ही वर्तमान में प्रयोग की जाने वाली रासायनिक प्रतीकों का उपयोग विधि तैयार की गई थी, जैसे कि सोडियम के लिए हम एन ए लिखते हैं, पोटेशियम के लिए रासायनिक प्रतीक के होता है, ये बर्जिलियस द्वारा ही दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 95, पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है?
ऑप्शन ए है हवा, ऑप्शन बी है चंद्रमा, ऑप्शन सी है सूर्य, ऑप्शन डी है पृथ्वी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सूर्य। सूर्य के द्वारा पृथ्वी का जल चक्र संचालित होता है, जबकि पृथ्वी के साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश पर झुके होने के कारण दिन और रात की क्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर 96, ONGC का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए है डिब्रूगढ़, ऑप्शन बी है कांडला, ऑप्शन सी है विशाखापट्टनम, ऑप्शन डी है देहरादून। तो इसका सही आंसर है option D Dehradun. Oil natural gas council का मुख्यालय कहाँ पर है? देहरादून में है। ONGC की वर्तमान में महिला अध्यक्ष हैं जिनका नाम है अलका मित्तल। क्वेश्चन नंबर 97 को देखते हैं। रॉबर्ट गालब्रथ के बेहतर तरीके से किस नाम से जानते थे? ऑप्शन ए है अगाथा क्रिस्टी, ऑप्शन बी है सिडनी शेल्डन, ऑप्शन सी है एनिड वाइटन, ऑप्शन डी है J K Rowling. Option D J K Rowling. Question number 98, Thomas cup किस खेल से जुड़ा हुआ है? Option A tennis, option B badminton, option C table tennis, option D है हॉकी। तो इसका सही आंसर है option B badminton. Thomas cup किस क्षेत्र में दिया जाता है? बैडमिंटन के क्षेत्र में। बैडमिंटन के और भी कप होते हैं जैसे नारंग कप, चड्डा कप इत्यादि। क्वेश्चन नंबर 99, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? ऑप्शन ए परमाणु संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन, ऑप्शन बी सौर ऊर्जा, सोलर पावर, ऑप्शन सी है ऊष्मा विद्युत, थर्मल पावर, ऑप्शन डी है गुरुत्वाकर्षण ऊर्जा, ग्रेविटेशन एनर्जी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए परमाणु संलयन। परमाणु संलयन द्वारा सूर्य की ऊर्जा का निर्माण होता है। परमाणु संलयन वह होता है जैसे छोटे-छोटे कण मिलकर किसी बड़े कण का निर्माण करते हैं, तो इस क्रिया को संलयन क्रिया कहते हैं। और विखंडन क्रिया जब वही बड़ा कण छोटे-छोटे कणों में बिखर जाता है, इसे विखंडन क्रिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 100 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? Option A New Delhi, option B Bengaluru, option C है मुंबई, ऑप्शन डी है चंडीगढ़। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चंडीगढ़। वास्तुकला की दृष्टि से एक नियोजित शहर है, यानी कि अच्छे से व्यवस्थित हुआ हुआ है। क्वेश्चन नंबर 101, सबसे बड़ा स्तनपायी यानी मैमल्स कौन सा है? ऑप्शन ए है अफ्रीकी हाथी, ऑप्शन बी है नर दरियाई घोड़ा, ऑप्शन सी है ब्लू व्हेल, ऑप्शन डी है नर हैमरहेड शार्क। तो इसका सही आंसर है option C blue whale. Blue whale दुनिया का सबसे बड़ा स्तनपायी जानवर है। क्वेश्चन नंबर 102, शब्द विषुव इक्विनॉक्स संदर्भित करता है। ऑप्शन ए है समान आकार, ऑप्शन बी है दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं, ऑप्शन सी है गर्मी और सर्दी एक समान अवधि के होते हैं, ऑप्शन डी है मौसम एक समान अवधि के होते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं पृथ्वी पर। क्वेश्चन नंबर 103 देखते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम की संकल्पना को किसने परिभाषित किया था? ऑप्शन ए है आर्थर ट्रांसले, ऑप्शन बी है एवलिन हचिंसन, ऑप्शन सी है रेमंड लिंडेमैन, ऑप्शन डी है चार्ल्स एल्टन। तो इसका सही आंसर है option A Arthur Tansley. Question number 104, दुनिया में बोले जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी बड़ी भाषा कौन सी है? ऑप्शन ए है मैंड्रिन, ऑप्शन बी है स्पेनिश, ऑप्शन सी है अंग्रेजी, ऑप्शन डी है हिंदी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी स्पेनिश। स्पेनिश दुनिया में बोले जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा है, जबकि पहली भाषा है मैंड्रिन जो कि चाइना में बोली जाती है। क्वेश्चन नंबर 105, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन ए है चार्ल्स डार्विन, ऑप्शन बी है चार्ल्स डिकेंस, ऑप्शन सी है अल्बर्ट आइंस्टीन, ऑप्शन डी है आइजैक न्यूटन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए चार्ल्स डार्विन ने विकास का सिद्धांत दिया था। Question number 106, light pen क्या है? एक ऑप्शन ए है माइक्रोटिप पेन, ऑप्शन बी है इनपुट डिवाइस, ऑप्शन सी है अंधेरे में लिखने के लिए पेन, ऑप्शन डी है बाहर रहित पेन। तो इसका सही आंसर है option B input device. Input device है लाइट पेन। जब भी हम कंप्यूटर पर कोई काम करते हैं तो जो डाटा हम कंप्यूटर को भेजते हैं उसे इनपुट, तथा जो कंप्यूटर हमें डाटा देता है उसको बोलते हैं आउटपुट। क्वेश्चन नंबर 107, भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? ऑप्शन ए ए है H L Dattu, option B है रघुराम राजन, ऑप्शन सी है संजीव बहेरी, ऑप्शन डी है टी एस ठाकुर। तो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश चेंज हो चुके हैं, जिनका नाम है एन वी रमन्ना, जो कि भारत के 48वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं, रियाल किस देश की मुद्रा है? ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है क्यूबा, ऑप्शन सी है ब्राजील, ऑप्शन डी है गाम्बिया। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी ब्राजील। ब्राजील की मुद्रा का नाम है रियाल। ब्राजील की राजधानी है ब्राजीलिया। क्वेश्चन नंबर 109, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? ऊर्ध्वपातन, सब्लिमेशन, ऑप्शन बी है स्फटिक रूप, क्रिस्टलाइजेशन, ऑप्शन सी है निष्क्रियकरण, न्यूट्रलाइजेशन, ऑप्शन डी है आसवन, डिस्टिलाइजेशन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी न्यूट्रलाइजेशन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 110, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? ऑप्शन ए है पृथ्वीराज कपूर, ऑप्शन बी है लता मंगेशकर, ऑप्शन सी है सत्यजीत रॉय, ऑप्शन डी है देविका रानी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी देविका रानी को दादा साहेब दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सबसे पहले दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 111, किस अभयारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए है समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, ऑप्शन बी है मयानी पक्षी अभ्यारण्य, ऑप्शन सी है सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, ऑप्शन डी है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन डी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। क्वेश्चन नंबर 112, पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? ऑप्शन ए है तना स्टेम, ऑप्शन बी है जड़ें रूट्स, ऑप्शन सी है जाइलम, ऑप्शन डी है डंठल पेडियोल। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी जाइलम ही पौधों में पानी और खनिज का परिवहन करता है। क्वेश्चन नंबर 113, इनमें से कौन सा एक भारतीय गणितज्ञ थे? ऑप्शन ए है भरत, ऑप्शन बी है बाना, ऑप्शन सी है भास्कर, ऑप्शन डी है भवभूति। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी भास्कर एक भारतीय गणितज्ञ थे।